तो भाई अबी कारू याल से 45 क्रूमिय है वाँ जाके हमें में रिटार लेना है उसकी अविस को देद्हां का फ्रेष देगा इसका को परोगा उसके बाधै नि लूए आगे चलते हैं अपने को कारू में आज इशले लेना है रुमान फल्टूरन है कारू में जड़ा कुछ पर्मिट वगयरा बनवाएंगे खारदुंगला और उम्रिंगला का और पैंगों का बस ये तीन जगे तो नदी के साथ साथ चलने में ऐसे मस्त ये पहार देख रहो बिल्कुल चोकलेटी टाइप के हैं जाएचे उपर कलर्फुल औरे बहुत हरा लाल गुलावी और मिट्टी मेला बहुत सारे मिक्स हो रखेंगें इसमें पहाडों में खोक या पहाडों मस्त है भईया मौसम उपर ठंते तो रेन लाइनर पहन लेते हैं नीचे जनी ठंब नहीं है ठीक है तो यहां दस रह गया उप्शी और कारू रह गया अब अभी भी 25 थी 25 रह गया हुगा अब बीटिफुल ब्रीज और बीटिफुल नदी अब मस्त जगा है भाई अब बीटिफुल है क्यारू वाला रोड तस किलोमेटर पहले उससे कारू से बहुत ही ब्यूटिफुल रोड है यह देख रहे हो चट्टाने कैसे अपना रूप ले रखा अलगी डिजाइन में है पानी एक्तम साफ एक्तम चिल्ड लें यहां से अ अब 45 km जायोजोग से किलोमेटर रहा हुए हूं है आज अध यह नहीं सकता जूधुल में हो थोड़ा कारू में थोड़ा काम नो करूथ हूं उसके बादि आध कभाना में अज कएमिंग कर अज कारू अज करा रही साफिति घरा रहा हूं तो सब्हुले धेखते हैं क्या स वेलकम टू मिलिटरी स्टेशन कारु और कारु आने वाला है पांचे किलोमेटर है कारु कारु से सीधा ले ले से सीधा अपने डेस्टिनेशन है जो दो तिन बचे हुई फिद सीधा दिल्ली पांग के बाद तो इतने बड़िया रोड बने हुए मैं क्या बता हूँ पांग के बाद बहुत अच्छे रोड ले तक यह तक तो ऐसे मिलेंगे आगे के और अगर बता तूंगा आपको कैसे है कैसे नहीं वीडियो पर बने रहना चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना और पहुंचने वाले कारूब अकरी कारूब और अजय है तो के तो आज है नो तारिक है यहां से मैं पर्मिट बनाओंगा, साज मेरी इसलिए फुल ले, क्योंकि जो मैंने रूम लियाता हूँ, इसलिए फ्लोर पर है, लगेज को ओपन निंची लाने में अलगाराब होगी, खेल आज पर्मिट बनाना है, पैंगों, खाडूंग्रा, उंडिंग्रा एंड नुग्र यहां पर्मिट बनवाते हैं और बाइग को लोड करते हैं, बागी में नीचे पहुचा चुका हूँ, बड़ा बैग, छोटे मोटे बैगे इनको हाथ में करके ले ले लाके, मिलते हैं आपको मोटर वलोग के तुरूंग् साड़े ग्यारा बजने और यहां सब निकलना है मेरको किधर नूब्रा गली बीच में खार दूंगला पैंगोंग् पढ़ेंगे पर देखते हैं अपरोक्स यहां से बन सिक्स्टी किलोमीटर है किती देर में पोश्ते हैं अभी चाह नाच्ता कुछ भी नी कर रहा है पैट आज को टूटा नूब्रा वैली वहां में लेग तो मार्केट से होता हुए निकलेंगे नूब्रा सफर बहुत लंबा है सफर अकेला है यहां पूछना पढ़ेगा मेरे को नूब्रा वैली के लिए नूब्रा नूब्रा वैली के लिए नूब्रा नूब्रा तो थोड़ा रोड डिस्टेंस कावर करते हैं देन उसके बाद कहां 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 जाना है अब है कि नूब्रा वैली के लिए कि सीधा कि तो आज की जन्नी मेरी स्टार्ट हुए कितने किलोमेटर पर चार्सो अठास सी पर तो देखते हैं आज की जन्नी कहां स्टॉप करता हूं मैं जल्दी जल्दी क्या बस अब मन सा पर रहा है मेरा के लिए पाफी लेट पहुच गया है काफी लेट पहुच जाओं मनाली में वह लेए और घर तो जाना है जल्दी जल्दी क्या अब मन सा पर रहा है मेरा केले पाफच चे दिन काटे न मैंने मुझे पता है वहने कैसे काटे काफी डिसपोइंटेन इंफरस्टेटेटीच टाइट जो वट बोलो वह कम है लूप्रा वैली की तरफ निकलते हुए और यह सारी लेट सिटी है आप देख पारे होंगे कितनी खतरनाक वह बनी हुए और यह देखो कितना प्यारा व्यू कि फ्लैक्स प्रेयर फ्लैक्स लाइक लगता फ्लैक्स तो आज मैं सोलो हूं आज से फिर से बीच में दो दिन मैं एक बंदा था साथ उसके साथ राइड करता था बट एक्शुली हुआ क्या कि उसके साथ मेरी थोड़ी अन्बन हो गई मैंने भाई तो अपने अलग रस्ते जा रहा हूं तो हम दोनों ने अपने अलग रस्ते पगड़ लिया है भाड़ में जाए तो मैं निकल र अपन हो तो देखते हैं और पेट्रोल मैंने यहां से फूल करा लिया है वहां पे अप्रोक से नूग्रा में बता रहे हैं पैट्रोल फैया बलेवर बट मुझे लगता नहीं मुझे नीड होगी अगर होगी तो रास्ते से कई 30 लिटर का ले लेंगे क्योंकि गाउं में कि कोई चोटे मोटे काउं पड़ते हैं तो उनको रखते हैं अपने पास 20-30 एक्स्रा लेते हैं बट कोई नहीं एक्स्टा करी करने से क्या फायदा एक तो ऐसी लगे इतना हो जाता है उपर से एक लगेज प्रेट्रोल का बड़ा हलका साता है एक वैक तो मैं अलेटी खोचुका हूं अपना कैम्प का टेंट का जो जिसमें मेरे स्टोव गैस वगेरा था बहुत नुकसान हुआ है स्लाइड में बहुत अप्रोक्स बजट म बड़ ले एक वार ही सहीए दुवार आने का मनी नहीं करेगा अपना थीक है अपना स्पीटी एक वार को अड़्वरेंशिस था यह भी है ऐसी वार नहीं है जो नहीं आया उसके लिए तो अड़्वरेंशिस है ही पूरा है मैरोथोन की बज़े से आज पैंगों निकलना पड़ेगा और उल्टा मुझे पचास कुमेटर जाना पड़ेगा कितना बुरा दीन है आज का शिट मैं शिट अब पता करना पड़ेगा किसी से कि यह रूड बंद है दूसरा रूड कौन सा चाल हुए मैंने जाब पर्मि रहें क्या यार ओलेडी इतना लेट ओछुपाओं उपर से को नाचता वगरा कुछ नी करा है जल्दी जल्दी के चक्कर में अठी कोई नहीं देखते हैं कर दो कर दो